स्वागत है बच्चों आपका SelfStudy के चैनल में। और आज हम अपनी बेसिक की जो gerund, present participle, past participle और इन्फिनिटी जहां हमने स्टार्ट किया था उसकी सेकंड वीडियो हम करने वाले हैं। और इससे पहले फर्स्ट वीडियो मैं आप लोगों को करवा चुका हूं जिसके अंदर हमने Present Participle और Gerund को समझा था और कैसे किसी सेंटेंस में उनको अलग करेंगे, कैसे पहचानेंगे उनको, ये भी हमने पिछली वीडियो के अंदर जाना था। और अगर आप लोगों ने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो एक अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, जाकर वो देख लीजिए। वहां पर मैंने अब तक टोटल English Grammar में 16 लेक्चर जो हैं या 16 वीडियो जो है वहां पर मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करवा दी हैं और काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर मैंने आप लोगों को कंटेंट दिया है। अगर आप लोग ये ही 16 वीडियो अगर अच्छे से करते हैं तो बहुत सारी बेसिक की नॉलेज आप लोगों को हो जाएगी। इवन मैं अभी एरर तो नहीं करवाने लगा हूँ, लेकिन अभी जो प्रोनाउन मैंने छोड़ा था आ, कुछ टाइम बाद, अभी ये थोड़ा टाइम चलेगा, ये सेमी वर्ब, सेमी वर्ब मैं इसको कहता हूँ, सेमी यानी अर्ध वर्ब, क्योंकि इसके अंदर जो है ये वर्ब से ही बने हुए होते हैं। अभी समझाऊंगा इसका मतलब क्या होता है। तो जब आप ये पिछली वाली सारी वीडियोस देखेंगे, ये वाली वीडियो देखेंगे तो डेफिनेटली आप लोगों को बहुत सारी नॉलेज मिलेगी। अ, अभी जैसे एरर करेंगे तो वहां पर उस नॉलेज को कैसे यूज करते हैं वो भी मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ। तो यही कहूंगा कि इस वीडियो को देखने से पहले तो वो पहले पुरानी वाली सारी वीडियो देख लीजिए, ताकि आप लोगों को इस पूरी, पूरी वीडियो जो ये देखेंगे इसका अच्छे से लाभ प्राप्त हो पाए, आप इसको मतलब अच्छे से यूज कर पाए यहाँ पर जो नॉलेज मिले उसकी। ओके, स्टार्ट करते हैं। आज हम कर रहे हैं पास्ट पार्टिसिपल और इन्फिनिटी, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है वर्ब की थर्ड फॉर्म कहते हैं इसको, वी थ्री मैंने लिखा हुआ है यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म। ओके, क्या काम करती है वर्ब की थर्ड फॉर्म? आज तक हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म को देखा हुआ है कि हैज हैव के साथ, हैड के साथ, विल हैव के साथ, शैल हैव के साथ ये जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ हमने उसे वर्ब के तौर पर ही देखा है। और आज हम देखने वाले हैं कि क्या वर्ब की थर्ड फॉर्म सिर्फ वर्ब ही बनती है, कुछ और काम नहीं कर सकती क्या? बेशक ये और काम कर सकती है। और ये दूसरा काम क्या करती है, एडजेक्टिव बनती है। जैसे हमने देखा था वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तीन काम करते हुए, याद है? तीन काम करते हुए कौन कौन से? एक नाउन बनते हुए हमने देखा था, एक एडजेक्टिव बनते हुए हमने देखा था और एक वर्ब बनते हुए हमने देखा था। वर्ब तो हम उसको जानते ही आ रहे थे, कितने टाइम से हमने वर्ब की बेस फॉर्म प्लस आईएनजी को एज ए वर्ब यूज करते हुए देखा है। वर्ब की थर्ड फॉर्म को भी हमने वर्ब के तरीके से ही देखा है, कभी एडजेक्टिव के तरीके से देखा ही नहीं। और जिन्होंने देख रखा है तो काफी अच्छी बात है, उनको एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन यहाँ मिल जाएगी। जिन्होंने नहीं देख रखा तो आज आपको सीखने को बहुत कुछ मिलने वाला है कि पास्ट पार्टिसिपल क्या होते हैं, इन्फिनिटी क्या होते हैं।
तो अब इसके बाद जो अगली स्लाइड आएगी उसके अंदर आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस दिए होंगे। देखिए मैंने क्या कहा कि अब तक मैंने 16 वीडियो करवा चुका हूँ, 16 वीडियो में जब करवा चुका हूँ, सेवनटीन्थ वीडियो है। तो ये अगर आपने 16 वीडियो कर रखी होंगी, जो मैं अभी थोड़ी देर में क्वेश्चन देने वाला हूँ, तो वो आपको अच्छे से कर पाओगे। हाँ, थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है, वो मैं क्लियर करने के लिए ही बैठा हूँ। देखिए ये रहे वो क्वेश्चंस। अब अगर ये मैंने आप लोगों को करवाने हैं तो सीरियसली मैं क्लास में भी बच्चों को ये टाइम देता हूं करवाने के लिए, करने के लिए कि खुद करो। मुझे क्या है, मैं तो इसको दो मिनट में कर ही दूंगा ना। मुझे यहाँ पर अपनी नॉलेज आप लोगों को नहीं दिखानी है। मेरा मकसद है आप लोग यहाँ से समझ कर जाएं, सीख कर जाएं कि हाँ ये होते क्या हैं, कैसे हम इसको पहचानें। तो वीडियो पॉज करिए और इन सारे सेंटेंस को ब्रेक करिए। जो नहीं आता अच्छी बात, नहीं आता आपको पता चलेगा कि मुझे क्या नहीं आता और क्या सीखना है। और जो आता है अच्छी चीज है कि ये तो चीज क्लियर हो चुकी है मेरी, किस पे मुझे फोकस करना है। चलिए पॉज करिए। ओके, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने ये जो मैंने कहा है सेंटेंस ब्रेक करने को ब्रेक किए होंगे, और नहीं किए तो यार फिर से मैं कह रहा हूं कि कर लो ब्रेक, काफी अच्छा रहेगा, आप लोगों को सीखने को मिल जाएगा। चलिए हम शुरू कर लेते हैं। पहला जो सेंटेंस है, ओके ये क्या हो रहा है, पहला जो सेंटेंस है, they have some instructions to mister Verma. अभी जैसे मैंने बोला वर्ब की थर्ड फॉर्म दो काम करती है, एडजेक्टिव बनने का और वर्ब बनने का, दो काम करती है। इन दोनों को ही हम देखने वाले हैं। पहले सेंटेंस को ब्रेक कर लेते हैं। Have helping verb, give gave given, verb की थर्ड फॉर्म है। मैंने कहा ये मेन वर्ब है, वर्ब के तौर के काम कर रही है। भाई किन्होंने दी, दे ने दी, सब्जेक्ट है। क्या दिया, इंस्ट्रक्शंस दी। इंस्ट्रक्शंस क्या बनेंगे, ऑब्जेक्ट बनेंगे। अब सम क्या कर रहा है, सम इसको क्वालिफाई कर रहा है, इसलिए हमने इसको एडजेक्टिव बोल दिया। टू प्रीपोजिशन है और मिस्टर वर्मा इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। तो यहां पर हमने इस वर्ब की थर्ड फॉर्म को क्या बनाया, वर्ब बनाया। सर इसको वर्ब क्यों बनाया, इसको क्या हम एडजेक्टिव नहीं बना सकते क्या? मैंने बेशक बना सकते हो, यही तो डाउट आपको क्लियर करना है कि कब ये एडजेक्टिव होगी, कब ये वर्ब होगी। सर हमें कैसे पता चलेगा, तो वही क्लियर करने के लिए मैं बैठा हूं। चलिए यहां पर मैंने वर्ब बना दिया इसको और वर्ब ही बनेगी। अब आते हैं एडजेक्टिव क्यों नहीं बनेगी, उसके ऊपर आते हैं। अब अगर मैं इसको एडजेक्टिव बना रहा हूं, ऊपर लिख रहा हूं, अगर मैं इस गिवन को एडजेक्टिव बना रहा हूं, एडजेक्टिव यानी कि क्वालिफाई करता है किसी नाउन या प्रोनाउन को, डेफिनेटली क्रिएट करता ही है क्योंकि एडजेक्टिव का काम यही होता है। अगर मैंने इसको एडजेक्टिव बना दिया तो ये हैव हेल्पिंग वर्ब ना रह के मेन वर्ब रह जाएगी। क्लियर है भाई? मैंने क्या कह रखा है आप लोगों को, जब से मैंने English Grammar करानी स्टार्ट किया, मैंने आप लोगों को कहा है कि सब्जेक्ट और वर्ब का पेयर तो चाहिए चाहिए, और वर्ब कौन सी मेन वर्ब ही होती है। तो यहां पर हैव जो है वो हेल्पिंग वर्ब ना रहकर मेन वर्ब हो जाएगी, और जब हैव हेल्पिंग वर्ब होती है तो इसके बाद क्या आते हैं वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये चीज होगी। और हैव जब मेन वर्ब बनती है तो इसका मतलब होता है अधिकार, अधिकार होना, एरिया, इसका मतलब होता है खाना खाना। तो दो मीनिंग है यहाँ पे इसके, ठीक है। आप लोगों के सामने हैव का मैंने लिख दिया कैसे कैसे यूज होता है। हैव एक हेल्पिंग वर्ब होती है तो इसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो यहाँ पर वो हेल्पिंग वर्ब के तौर पे काम कर रही थी, इसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा रही थी। अब दूसरे वे से हम क्या चल रहे हैं कि भैया हम इसको वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं मानते हैं, यहाँ पर हम इसको एडजेक्टिव मान लेते हैं। इसको एडजेक्टिव मान लेंगे तो भैया ये हैव जो मेन वर्ब बनानी पड़ेगी। अगर ये हैव मेन वर्ब बनी तो इसका मतलब हो जाएगा अधिकार होना और खाना खाना। भाई यहाँ पर इस सेंटेंस को पढ़ो जरा, they have given some instructions, भाई ये नाउन है, ये सम इसको क्वालिफाई कर रहा है, एडजेक्टिव और इसको क्वालिफाई कर देगा। भाई इसका मतलब क्या होगा, उनके पास है दी हुई इंस्ट्रक्शंस, उनके पास है, यानी यहाँ पर पोसेशन दिखाना है, अधिकार दिखाना है। They have given some instructions, भाई उनके पास है कुछ इंस्ट्रक्शंस दी हुई, भाई सही है बिल्कुल। लेकिन ये जो बाद का जो सेंटेंस लिखा हुआ ना, ये टू सेंटेंस के जो प्रीपोजिशन और प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, भाई इसका मीनिंग क्या बनेगा? भाई ये तो आपने चलो कर लिया, हैव है मेन वो बना दी, गिवन एडजेक्टिव बना दिया, और ये इस एडजेक्टिव को अपना नाउन प्रोनाउन चाहिए था, ये इंस्ट्रक्शंस नाउन है यहाँ पे, इसको क्वालिफाई कर गया। दिक्कत क्या है सर? दिक्कत ये है कि भैया टू प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन के बाद उसका ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, इसका मीनिंग का क्या बनेगा? यहाँ पर मीनिंग क्या बनेगा यार? उनके पास है इंस्ट्रक्शंस दी हुई, ये मिस्टर वर्मा का क्या रोल है फिर यहाँ पे? भाई समझ रहे हो ना क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। भाई अगर सेंटेंस को सही करना है आपको मीनिंग और ग्रामर दोनों सही करनी होगी। यहाँ पर आपने इस गिवन को एडजेक्टिव बना दिया और नाउन तो इसको मिल गया, हैव को अपने मेन वो बना दिया, इसका मतलब हो गया अधिकार होना, उनके पास है कुछ इंस्ट्रक्शन, लेकिन ये टू प्रीपोजिशन और मिस्टर वर्मा इसको लगा रखा है, तो यहाँ पर इसका कोई मीनिंग नहीं बनेगा। और जब मीनिंग नहीं बनेगा तो इससे ये समझ में आ गया ये एडजेक्टिव नहीं बनानी थी यहाँ पर, यहाँ पे ये वर्ब ही बनानी थी। तो इन सब चीजों से मैंने देखा कि यहाँ पर ये जो गिवन जो है वर्ब की जो थर्ड फॉर्म है वो यहाँ पर वर्ब के तौर पे काम कर रही है, ना कि एडजेक्टिव के तौर पे। तो ये मुझे समझाना था। और जब वर्ब की थर्ड फॉर्म एडजेक्टिव के तौर पे काम करने लग जाए उसको बोल दो पास्ट पार्टिसिपल। Past participle. दरअसल क्या होता है, ये जो वर्ब की थर्ड फॉर्म है ना, यही पास्ट पार्टिसिपल है। आप जब कैम्ब्रिज की एक डिक्शनरी के अंदर ये चेक करेंगे वर्ब की थर्ड फॉर्म, मतलब कि आप गिवन लिखेंगे, लॉन्गमैन डिक्शनरी होगी, ऑक्सफोर्ड होगी, कैम्ब्रिज होगी, जब आप उसके अंदर कोई भी वर्ब की थर्ड फॉर्म टाइप करेंगे तो उसके नीचे लिखा आएगा पास्ट पार्टिसिपल।
एक्चुअल में वर्ब की थर्ड फॉर्म हम कह, वो कहते नहीं है, ग्रामरियन ग्रामेरियन जो है वो वर्ब की थर्ड फॉर्म उन्होंने बनाई ही नहीं रखी है, उन्होंने पास्ट पार्टिसिपल बना रखा है। ये तो हमने हमारे इंडिया में अपनी सहूलियत के अकॉर्डिंग हमने V one, V two, V three, V four, V five ये ऐसे वर्ब की पाँच फॉर्म चला ली हमने, लेकिन एक्चुअल में होता नहीं है ऐसा। भाई वर्ब की थर्ड फॉर्म जो है वो पास्ट पार्टिसिपल होती है, और पास्ट पार्टिसिपल दो काम करती है, एक वो तो वर्ब बनती है और एक एडजेक्टिव बनती है। मैं क्या कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि भैया जब वर्ब की थर्ड फॉर्म एक एडजेक्टिव के तौर पे काम करने लग जाए, उसको पास्ट पार्टिसिपल बोल लो यार, कोई पहाड़ थोड़ा ना टूट पड़ेगा उसमें भाई, थोड़ा सा डिफरेंशिएट हो जाएगा कि एडजेक्टिव है, इसको पास्ट पार्टिसिपल बोल लिया हमने, ये लो पास्ट पार्टिसिपल बन गया यहाँ पे, कोई भूचाल नहीं आया, आप इसको एडजेक्टिव बोल लो। एडजेक्टिव में मैंने थोड़ा सा और पास्ट पार्टिसिपल बोल दिया इसको डिफरेंशिएट करने के लिए कि भैया वर्ब अलग है, पास्ट पार्टिसिपल यहाँ पे अलग हो गया। क्लियर? तो यहाँ पर जब भी वर्ब की थर्ड फॉर्म एडजेक्टिव का काम कर दे उसको क्या कहेंगे, पास्ट पार्टिसिपल बोलेंगे। क्लियर हुआ? अगला सेंटेंस देखो जरा, our soldiers followed all those given instructions. इसमें वर्ब क्या है, फॉलोड। अरे अब तो याद होगा कि वर्ब किसको कहते हैं, वो पहचानते कैसे हैं, जिसकी तीन फॉर्म होती हैं, जो एक्शन को रिप्रेजेंट करती है। इवन मैंने तो बहुत अच्छे से बेसिक की क्लास ली हुई है आप लोगों की, वर्ब को कैसे डिफाइन करेंगे। अभी मैं जानता हूं कि उसके अंदर मैंने कम बताया है, आने वाले टाइम में जैसे वर्ब का लेक्चर आएगा, फिर एडवांस वर्ब का लेक्चर आएगा, तो वहां तो और अच्छे से करेंगे। लेकिन ध्यान रखना वर्ब किसको कहते हैं, ये अगर नहीं बताया तो जाकर वीडियो देख लो। प्रमोशन करते रहना चाहिए बीच बीच में, क्योंकि लास्ट में पता नहीं चले कि भैया छोड़ के भाग गई, प्रमोशन रह गया रह गया। यहाँ पर देखो फॉलोड क्या होगी, मेन वर्ब होगी। आवर सोल्जर फॉलोड, कौन फॉलो करता है, कि काम कौन कर रहा है, सब्जेक्ट सोल्जर, तो सोल्जर बनेगी सब्जेक्ट। कौन से सोल्जर, आवर, ये क्या है, एडजेक्टिव, इसको बोलते हैं पोसेसिव एडजेक्टिव, अधिकार जताने वाले। फॉलोड व्हाट, क्या फॉलो करते हैं, इंस्ट्रक्शंस फॉलो करते हैं, तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट। भैया कितनी इंस्ट्रक्शंस, सभी की सभी, ऑल इंस्ट्रक्शन, तो ये बनेगा एडजेक्टिव, क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव। कौन सी, दोज डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, इसको बोलते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। और अब आ गया यहां पर गिवन, ये रहा गिवन। अब फिर से ये तो वर्ब की थर्ड फॉर्म है, गिव गेव गिवन, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है। क्लियर? अब जब ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो भैया क्या ये वर्ब है यहाँ पे, क्या ये वर्ब बनेगा? चलो एक काम करते हैं, इसको वर्ब बनाते हैं। अगर मैंने इस गिवन को वर्ब बनाया, जब गिवन वर्ब की थर्ड फॉर्म बनती है, मतलब कि ये जो गिवन है अगर मैंने इसे वर्ब बोल दिया, वर्ब की थर्ड फॉर्म बोल दिया, तो यहां पर ये नहीं होगा क्या इससे पहले कोई हेल्पिंग वर्ब आएगी? भाई मैंने आप लोगों को पिछली क्लास में ये बताया था, वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तीनों टाइप के टेंस में आती है। जैसे मैं यहां बताता हूं, देखिए एक होता है प्रेजेंट, एक होता है पास्ट, एक होता है फ्यूचर। अब यहां पर सिर्फ एक ही चीज करा रहा हूं मैं, वो है perfect, present perfect, past perfect, future perfect. अगर इन तीनों के अंदर आप एक चीज कॉमन देखें तो तीनों के अंदर कॉमन है वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म। हमें कैसे पता चलेगा? जैसे मैं यहां लिखता हूं मोहन गिवन इंस्ट्रक्शंस, भाई ये मैंने सेंटेंस लिख दिया, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म बना के बैठ गया, मैं इसको वर्ब की वर्ब बनाना चाह रहा हूं मैं। अब ये अगर मैंने इसको वर्ब बना दिया तो मुझे कैसे पता चलेगा ये जो सेंटेंस मैंने लिखा है इसका टेंस क्या है, इसका समय क्या है? भाई ऑब्वियसली क्योंकि तो तीनों में सेम आ रही है, प्रेजेंट में, पास्ट में, फ्यूचर में, तो मुझे कैसे पता चलेगा इस सेंटेंस का टेंस क्या है, कौन से टाइम की बात कर रहा है? भाई इसी के लिए तो इन्होंने यहां पर क्या दे रखा है, हैज, हैव, हैज, हैव, या फिर यहां पर हैड, प्लस में यहां पर प्लस आएगा, विल, शैल, इनके साथ हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। भाई अगर इससे पहले हैज या हैड लिखा होगा तभी तो पहचानोगे भैया ये बात जो है वो प्रेजेंट की हो रही है, ये बात जो है वो पास्ट की हो रही है, ये बात जो है वो फ्यूचर की हो रही है। ये वाले जो चीज़ हैं हैज़, हैव, हैड, ये कहते हैं कि भैया हम आएंगे, अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी तो हमें हेल्पिंग वर्ब के तौर पे यूज करो तुम, हम टेंस बताएंगे आप लोगों को, क्योंकि वर्ब की थर्ड फॉर्म तो तीनों में प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में तीनों में सेम चलती है। वापस आते हैं अपने मुद्दे पर। मैं ये कह रहा था ये जो गिवन है, ये जो गिवन है, क्या आप इसे वर्ब बना सकते हो? क्या आप इसे वर्ब बना सकते हो? भैया वर्ब बनाओगे तो फिर से वही रिक्वायरमेंट है कि लाओ भैया हैज हैव लाओ इसके लिए, वो है नहीं। और सेंटेंस का मीनिंग है our soldier followed all those given instruction, कि भाई हमारे सोल्जर जो है वो मानते हैं सारी की सारी दी हुई इंस्ट्रक्शंस। तो यहां पर ये जो गिवन है, देखिए मुझे पता है कि आप लोगों ने पता कर लिया होगा, ये जो गिवन है वो, ये जो गिवन है वो यहां पर वर्ब नहीं है, ये एडजेक्टिव है। लेकिन कई बच्चे होते हैं उनको थोड़ी क्लियरिफाई चाहिए होता है, मैं उसको, उनको बस क्लियरिफाई कर रहा हूँ, क्लियरिटी ला रहा हूँ उनके बीच में कि भाई होता है कईयों का दिमाग थोड़ा सोचने का, सर हम इसको वर्ब क्यों नहीं बना सकते, वो वाला एंगल मैं उनको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इसको वर्ब इसलिए नहीं बना सकते क्योंकि वर्ब बनेगी तो ये तो हैज हैड मांगेगी, हैज हैव हैड मांगेगी, वो है नहीं हमारे पास। और दूसरी बात, अगर ये वर्ब बनेगी तो कोई मीनिंग नहीं बनेगा, इसके लिए सब्जेक्ट चाहिएगा, ये इसके साथ लिंक नहीं कर पाएगी फॉलो के साथ, इन दोनों को जोड़ने के लिए मेरे पास कहीं पर भी कंजंक्शन नहीं है। इतनी सारी चीज़ों से मैंने जान लिया ये जो गिवन है यहाँ पर वर्ब नहीं है, ये कुछ और काम कर रही है, ये एडजेक्टिव है, ये इस इंस्ट्रक्शंस को क्वालिफाई कर रही है, इसको पास्ट पार्टिसिपल बोलेंगे।
तो ये हो गया हमारे सामने पास्ट पार्टिसिपल। जो एडजेक्टिव के तौर पे काम करे भैया उसको बोलो वो है पास्ट पार्टिसिपल, जो वर्ब के तौर पे काम करे उसको वर्ब भी बोलना है अपने को। तो वर्ब की थर्ड फॉर्म दो काम करती है, एडजेक्टिव बनना, वर्ब बनना। कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे सेंटेंस के अंदर, ये आपके सामने यही चीज चल रही है। मैं कोई एरर नहीं करा रहा हूं अभी। मेरा फर्स्ट ऑफ ऑल आपको समझाना है कि किसी सेंटेंस के अंदर हम कैसे पहचानेंगे कि वो वर्ब है, वो एडजेक्टिव है, वो एडजेक्टिव में भी क्या पास्ट पार्टिसिपल है, Present Participle है, Gerund है, इन्फिनिटी है, वो है क्या। एरर आएंगे बाद के, अभी एरर नहीं आने वाले। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप लोगों इन चीजों को आइडेंटिफाई करना सीख जाओ। क्लियर? अगले सेंटेंस में चलते हैं। Mohan bought a used car for his youngest son. Verb क्या है इसके अंदर? बोट है। अरे वर्ब है भाई, खरीदने का काम किया किसने? मोहन ने। मोहन बनेगा सब्जेक्ट। क्या खरीद लिया? कार खरीद ली, कार बनेगा ऑब्जेक्ट। फॉर प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, सन बनेगा प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, यंगेस्ट इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव, ही इज इसके ऊपर अधिकार जताने वाला भी एडजेक्टिव। क्लियर यहाँ पे। अब ए आर्टिकल है और ये यूज्ड क्या है? यूज्ड सर, यूज्ड की ऐसे फॉर्म चलती है, यूज, यूज्ड और यूज्ड। सर ये we one कहते हैं हम इसको, we to कहते हैं इसको, we three कहते हैं। तो क्या ये we three यहाँ पर वर्ब, वर्ब का काम कर रही है? क्या ये वर्ब है यहाँ पे? सर आप इसको we three बोल रहे हो तो ये वर्ब नहीं बन सकती, क्योंकि इससे पहले कोई हैज हैव होना चाहिए था, हैड होना चाहिए था, तब तो इसको मान भी लेते, उसके बारे में सोचते भी। तो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है। सर ये वर्ब की सेकंड फॉर्म भी तो हो सकती है क्योंकि सेम चल रही है। मैंने कहा बेशक हो सकती है यार, लगाओ चलो कर लेते हैं इसको भी। अगर आप इसको वर्ब की सेकंड फॉर्म मान रहे हो यूज्ड को, तो ये नहीं होगा, ये वर्ब रही एक ये वर्ब रही, तो दोनों को जोड़ने के लिए कंजंक्शन कहाँ है और मीनिंग क्या बनेगा फिर इसका, इसके लिए सब्जेक्ट कहाँ चाहिए। और दूसरी चीज भैया वर्ब के पहले आर्टिकल नहीं आते हैं। इतनी चीजों से पता कर लिया ये यहां पर वर्ब नहीं है, ना ये थर्ड वाली है ना ये सेकंड वाली है, तो ये है क्या भैया? ये एडजेक्टिव है। कैसे, जरा देखो ना, क्वालिफाई कर रही है। भैया मोहन ने एक कार खरीदी, कैसी कार खरीदी थी? ये यूज्ड कार, इस्तेमाल की हुई कार खरीदी थी। इस यूज्ड ने इस कार को क्वालिफाई कर दिया, तो ये वर्ब बन गई यहाँ पे, ओ एडजेक्टिव बन गया। एडजेक्टिव बन गया तो इसका हाई फाई नाम बोल देंगे पास्ट पार्टिसिपल। क्लियर? ओके, अगले सेंटेंस पे चलते हैं। I used a calculator for all these calculations.
भाई यूज्ड, अब यहाँ पर मेन वर्ब है, कौन सी वाली मेन वर्ब, वर्ब की सेकंड फॉर्म है या वर्ब की थर्ड फॉर्म है? सर ये वर्ब की थर्ड फॉर्म तो हो नहीं सकती, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है। वर्ब की थर्ड फॉर्म होती तो इससे पहले हैज हैव हैड आते, वो है नहीं, तो वर्ब की सेकंड फॉर्म बनाएंगे। क्लियर? ये सब्जेक्ट है। अभी आ रहा हूँ, अभी सोच रहे हो सर इसको एडजेक्टिव क्यों नहीं बना सकते, अभी आता हूँ। यूज्ड what, used calculator, ये ऑब्जेक्ट है, ये आर्टिकल है, फॉर प्रीपोजिशन है, कैलकुलेशन इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, दीज इसको क्वालिफाई करने वाला डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, ऑल इस कैलकुलेशन को क्वालिफाई करने वाला क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव है। अब आते हैं, बात करते हैं कि सर आपने इसको वर्ब क्यों बनाया, आप इसको वर्ब की सेकंड फॉर्म बना रहे हो, वर्ब की थर्ड फॉर्म तो चलो हमने मान लिया नहीं बन सकती क्योंकि इससे पहले हेल्प हैज नहीं है, हेड नहीं है। सर ये एडजेक्टिव तो बन सकता है ना, वर्ब की थर्ड फॉर्म तो एडजेक्टिव बन सकती है। मैंने कहा बेशक बन सकती है। अगर तुम इसको एडजेक्टिव बनाओगे तो भाई मुझे बताओ वर्ब कहाँ से लाओगे, वर्ब ही नहीं है इसके अंदर फिर तो, तो वर्ब नहीं है तो बिना बिना वर्ब के तो सेंटेंस नहीं बनता, इसलिए यहाँ पे ये यूज जो है वो वर्ब का, वर्ब के तौर पे काम करेगी। अब अगला सेंटेंस और देख लेते हैं। All the elected MPs were called by the prime minister. अब वर्ब क्या है इसके अंदर, वर्ब है ये मेन वर्ब, वर्ब क्या है, वर हेल्पिंग वर्ब है। याद हो तो ये बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म वाला स्ट्रक्चर है भैया। ये पैसिव है, पैसिव, पैसिव, और पैसिव में सब्जेक्ट कौन होता है, पैसिव में सब्जेक्ट वो होता है जिसके ऊपर एक्शन हो, यानी एक्शन का रिसीवर, एक्शन का रिसीवर जो है वो सब्जेक्ट होता है पैसिव के अंदर। बाय प्रीपोजिशन है, प्राइम मिनिस्टर इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, द आर्टिकल है। अब आओ जरा, all the elected MPs were called by the prime minister. सभी के सभी जो चुने हुए एमपी हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, उनको बुलाया गया प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। अब यहां पर देखो ये तो वर्ब होगी, इस वर्ब को चाहिए अपना सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या बनेगा, ये ऑल तो बनने से रहा, इलेक्टेड बनेगा क्या, इलेक्टेड नहीं, ये एमपीज ये बनेगा, कोल्ड वर्ब का सब्जेक्ट बन गया ये, इसका रिसीवर है ना, किसको बुलाया गया, एमपीज को बुलाया गया। अब वो कितने सारे एमपी थे, सभी के सभी, इसको क्वालिफाई करने वाला ये एडजेक्टिव हो गया। भैया कैसे थे, चुने हुए एडजेक्टिव, ओ, चुने हुए एमपी थे, इस इलेक्टेड ने इस एमपी को क्वालिफाई कर दिया, तो यहाँ पर ये एडजेक्टिव बन गया। फिर से सवाल उठता है, क्या सर ये वर्ब नहीं बन सकती है? मैंने कहा वर्ब बनाओगे तो इसके लिए सब्जेक्ट कहाँ से लाओगे, इसके लिए सब्जेक्ट कहाँ से लाओगे, फिर ये इसका मीनिंग क्या बनेगा, all the elected, all the elected what. अब आर्टिकल आता है क्या किसी सब्जेक्ट, किसी वर्ब के पहले? अभी थोड़ी देर पहले मैंने बात की, भैया वर्ब के पहले आर्टिकल नहीं आता। तो इतनी चीजों से हमने जाना ये इलेक्टेड जो है यहाँ पर वर्ब नहीं है, ये एडजेक्टिव के तौर पे काम कर रहा है, और इसलिए इसको बोलेंगे पास्ट पार्टिसिपल।
Past participle. तो ये वाली जो चीज थी मैंने आप लोगों को कराई कि वर्ब की जो थर्ड फॉर्म है वो वर्ब भी बन सकती है और वो एडजेक्टिव बनती है, और जब वो एडजेक्टिव बनती है तो इसको आप बोल देते हो इसका हाई फाई नाम Past Participle. ये थोड़ा सा रफ हो गया, क्लियर। वर्ब किस था, ये वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी, ये जो मैंने करवाया था ना एडजेक्टिव बनती है तो क्या बोलते हैं इसको, Present Participle. और जब ये नाउन बनती है तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम, अरे नीचे कैसे चल गया, अरे एक मिनट, Gerund बोलते हैं। ये चल नहीं रहा शायद यहाँ पे, क्लियर। तो ये मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो के अंदर कराया था Present Participle और Past Participle. आज Present Participle पिछली वीडियो में कराया था, पास्ट आज की डेट में करवा दिया मैंने, यानी आज की वीडियो में हो गया है। अब एक और कॉन्सेप्ट रह गया है, काफी बढ़िया कॉन्सेप्ट है। अभी देखिए ऐसा नहीं है कि मैं सारा का सारा कॉन्सेप्ट आप लोगों को एक ही साथ दे रहा हूं, क्योंकि कंटेंट थोड़ा ज्यादा है यार, हैवी है। मैं नहीं चाहता कि ऐसी वीडियो मैं बना के रख दूं जिसका कोई मीनिंग ना रहे, जिस बच्चे को समझ में ही नहीं आए। मैंने इतनी ज्यादा नॉलेज दे दी कि भैया बच्चा उसको डाइजेस्ट ही ना कर पाए, तो वो मुझे व्यर्थ लगता है। इसलिए मैं कम टाइम की वीडियो बनाना पसंद करता हूँ, उसमें थोड़ी थोड़ी इंफॉर्मेशन देता रहता हूँ ताकि हाँ धीरे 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 वो चीज़ डाइजेस्ट हो जाए। तो टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म ये एक इन्फिनिटी का स्ट्रक्चर है। तो इसके बारे में अभी सारी चीज नहीं बताने वाला हूं मैं, थोड़ा सा जब धीरे धीरे आगे कोर्स में बढ़ेंगे सारी चीजें सामने आती रहेंगी। और जब कोर्स खत्म हो रहा होगा मैं ये कहूंगा कि आप लोगों को सारी की सारी नॉलेज मिल जाएगी, और जब खत्म होगा तब तक तो मतलब हंड्रेड परसेंट होगी आपके पास नॉलेज। तो टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म ये एक स्ट्रक्चर है, इसमें टू को प्रीपोजिशन कंसीडर मत कर लेना, क्योंकि ये दोनों मिलके एक स्ट्रक्चर बनाते हैं, उस स्ट्रक्चर का नाम होता है इन्फिनिटी। कई टू प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बोल देते हैं, मैंने टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म बोलना बोलता हूँ, आपकी इच्छा है आप जो बोलो, लेकिन फर्स्ट फॉर्म में एस ई आई एस वाली चीज मत लगा देना, क्लियर। अब टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म तीन काम करती है, आपके सामने लिखे भी हुए हैं भाई, कौन कौन से, एडवर्ब बनने का, एडजेक्टिव बनने का और नाउन बनने का। अब आज की इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ नाउन ही पढ़ेंगे। सर ये कब पढ़ेंगे एडजेक्टिव और एडवर्ब? भाई ये पढ़ेंगे जब एडजेक्टिव हम डिटेल पे कर रहे होंगे, एडवर्ब भी जब हम डिटेल पे कर रहे होंगे, इन चीज़ों को वहां पढ़ेंगे, क्योंकि मुझे अभी इसकी ज़रूरत है इसलिए मैं इसको नाउन में करवाऊंगा। अभी की मतलब प्रोनाउन में आने वाले टाइम में मुझे इसकी ज़रूरत है, इतनी ही ज़रूरत है, इसलिए इसका इतना ही काम आपको जानना जरूरी है। आओ जरा नीचे सेंटेंस लिखा हुआ है, she likes to sing. यहाँ पर वर्ब क्या है, लाइक्स है। कौन पसंद करता है? शी करती है। क्या पसंद करती है भैया? गाना गाना पसंद है उसे। देखिए ये टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म है, ये वर्ब की बेस फॉर्म से बना हुआ है, यानी वर्ब वर्ब है इसके अंदर, वर्ब का आधा गुण है, इसलिए इसको बोलते हैं सेमी वर्ब। अभी प्रैक्टिस कराऊंगा आपको सेमी वर्ब के बारे में और भी चीजें बताऊंगा। इनको सेमी वर्ब बोला जाता है, यानी अर्ध वर्ब बोला जाता है। अर्ध वर्ब क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनके अंदर ना वर्ब के गुण होते हैं, प्योर वर्ब भी नहीं होते लेकिन वर्ब के गुण भी होते हैं इसके अंदर। तो एक क्या है, she likes to sing. भाई किसी को कोई एक्शन पसंद आता है, ये बात मैंने पिछली वीडियो के अंदर भी की थी कि भी किसी इंसान को कोई एक्शन पसंद है, कोई एक्शन पसंद है, कोई वो एक्शन करना चाहता है, तो उस एक्शन को एज ए नाउन के तौर पे यूज करना होता है, तो वो हेल्प करता है अपना Gerund या फिर इन्फिनिटी। डिफरेंशिएट भी करूंगा कि Gerund और इन्फिनिटी दोनों से को दोनों जो हैं वो एक सेंटेंस में यूज हो जाते हैं। आप टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म भी लिख दो या फिर वर्ब की बेस फॉर्म के साथ आईएनजी भी लिख दो, तो दोनों चीजें चल जाती हैं। जहां प्रेजेंट, जहां इन्फिनिटी लग रहा है वहां इन्फिनिटी को हटा के Gerund भी लगा सकते हैं, ये चीजें भी हो सकती है, सिमिलैरिटी भी है उनके अंदर, डिफरेंशिएट भी हम करने वाले हैं, लेकिन आज की वीडियो में नहीं होगी, वो पहले बता रहा हूं मैं। आज मेरा काम यही है कि आप ये इन्फिनिटी का स्ट्रक्चर समझ जाएं आपसे। तो यहां पर देखो, she likes what, she likes to sing, वो गाना गाना चाहते, उसे गाना पसंद है, यानी एक एक्शन पसंद है, गाना गाना पसंद है उसे। तो ये जो है इसको टू प्लस में, ये टू प्रीपोजिशन मत मान लेना, ये सिंग जो है ये वर्ब है, ये टूटेगा नहीं उस चीज में, जब तक आप इसको अलग अलग क्वांटिटी मानोगे तो, तो टूटेगा नहीं। मानना क्या है, इनको एक ही क्वांटिटी मानो। जब भी आपको सेंटेंस के अंदर प्रीपोजिशन यानी टू प्रीपोजिशन मिल जाए और उसके साथ कोई वर्ब मिले तो समझ लेना वो इन्फिनिटी लिखी हुई है वहां पे। तो ये इन्फिनिटी है, ये नाउन का काम कर रही है। She like what, she like, she like what, she like singing to sing, उसे गाना गाना पसंद है, तो ये नाउन है, इसको हाई फाई नाम हो जाएगा इन्फिनिटी। क्लियर आ गया हो। अब ये चार सेंटेंस हैं और ये आप लोगों को करने हैं। देखो मैंने तो कर ही देने हैं, जैसे मैंने पहले कहा, मेरे को तो टाइम लगेगा नहीं, लेकिन मुझे यहाँ पे नॉलेज नहीं झाड़नी है, आप लोगों को सीखना है और आप लोग इन, इन सेंटेंस को करेंगे। तो वीडियो पॉज करिए और करिए सेंटेंस को। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने सेंटेंस करने की भरपूर कोशिश की होगी। देखो आप करोगे आप सीख के जाओगे, नहीं करोगे तो देखो वीडियो देखने का भी कोई फायदा नहीं है, क्योंकि ये उनको ही समझ में आने वाले हैं जिन्होंने फर्स्ट ट्राई किया हो। उनको पता होता है यार ये क्या बनने वाला है, यार ये चीज समझ में नहीं आ रही। तो उस बंदे का डाउट है उसके दिमाग में कि मुझे यहाँ ये समझना, बस ये चीज समझ में आ जाए। आप समझो इस चीज को, जब तक आप अपनी पेन कॉपी नहीं चलाने वाले हो ना, आपको ये समझ नहीं आएगी। अब बोल तो ऐसे रहा हूँ जैसे मुझे पता दिख रहा हो कि भी हाँ किसने चलाई है किसने नहीं चलाई, बट कहने का फर्ज बन रहा है इसलिए बोल रहा हूँ। चलिए इन्फिनिटी कर लेते हैं, सेंटेंस देख लेते हैं। I want to sleep on the floor, verb क्या है? वांट। कौन चाहता है? आई चाहता है। क्या चाहता है भैया? सोना चाहता है। I want to sleep, अभी इसको छोड़ देते।
ये होगी प्रीपोजिशन, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट था, आर्टिकल हो गया। I want what, क्या चाहता है? मैं भैया सोना चाहता हूँ। जरा देखो यार, अभी एक चीज समझानी मुझे आप लोगों को। एक स्लीप होता है नाउन और एक स्लीप होता है वर्ब। जब ये स्लीप नाउन होता है तो इसका मतलब होता है नींद, और जब ये स्लीप वर्ब होता है तो सोना, यानी एक नींद, नींद लेना, यहाँ पर ये एक्शन आता है। अब कई बच्चों के दिमाग में ऐसा आता है कि सर आप इसको इन्फिनिटी क्यों मान रहे हो, आप इनको अलग अलग भी तो कर सकते हो। इस टू को प्रीपोजिशन मान लो और ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, क्योंकि ये तो नाउन होता है और प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट कौन होता है, या तो नाउन होता है या तो प्रोनाउन होता है। सर आप इसको नाउन मानो, भाई ठीक है मान लेता हूँ, लेकिन यहाँ पर मीनिंग क्या बनेगा? I want नींद, मैं नींद चाहता हूँ या मैं सोना चाहता हूँ? भाई मैं सोना चाहता हूँ। यहाँ पे मुझे एक एक्शन को इस वर्ब का ऑब्जेक्ट के तौर पे यूज करना है। वो काम कौन कर सकता है? वो काम इन्फिनिटी कर सकता है। इसलिए इस पूरे स्ट्रक्चर को आप प्रीपोजिशन और प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट मत माने, एक ही क्वांटिटी माने और इसको नाउन कह दें और ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा इस वांट वर्ब का, और यहाँ पर इसको आप इन्फिनिटी कह देंगे। क्लियर है? तो ये होता है इन्फिनिटी। एक एक्शन को आपको एज ए नाउन के तौर पे यूज करना है तो वहां क्या काम आएगा? वहां इन्फिनिटी काम आएगा। देख रहे हो यहाँ पे स्लीप मुझे नाउन नहीं चाहिए था, मुझे वो वर्ब चाहिए थी, वो एक्शन चाहिए था, और वो सीधा एक्शन में इसलिए नहीं लगा सकता था क्योंकि दो दो वर्ब लगी हुई थी वहां पे, फिर वहां पे मीनिंग का ही कुछ अलग मतलब बन जाता। क्लियर? नेक्स्ट वाले सेंटेंस में चलते हैं। He decided to go to Delhi. अब इसमें क्या है? इसमें डिसाइडेड होगी वर्ब। भाई किसने डिसाइड किया? ही ने डिसाइड किया, ये सब्जेक्ट हो गया। टू प्रीपोजिशन है, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। भाई क्या डिसाइड किया उन्होंने? जाना डिसाइड किया, उन्होंने जाना डिसाइड किया, ये ऑब्जेक्ट है, नाउन बना हुआ है, ये इन्फिनिटी है। अगला सेंटेंस देखो, Karan tried to jump over the wall. Karan ने ट्राई किया था, क्या ट्राई किया था भैया? जंप करने का, कहाँ से? दीवार के, दीवार के ऊपर से। तो यहाँ पे वर्ब क्या है? वर्ब होगी ट्राइड। भाई किसने ट्राई किया था? करण ने, करण बन गया सब्जेक्ट। अब ओवर क्या है? ओवर प्रीपोजिशन है, वॉल इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। भाई ट्राई क्या किया था? ट्राई किया था जंप करने का, यानी एक एक्शन ट्राई किया था टू जंप, तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट। अगर ये ऑब्जेक्ट बना तो इसको कह देंगे हम इन्फिनिटी। ध्यान रखना, क्योंकि नाउन है, वर्ब की बेस ना टू प्लस प्रीपोजिशन और टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म से बना हुआ है, इसलिए इसको इन्फिनिटी बोलेंगे।
अगला सेंटेंस देख लो, to err is human, is main verb है, ह्यूमन सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। अब मैंने कहा है कि सब्जेक्ट आएगा, वर्ब आएगा। अब यहाँ पर वर्ब आ गई, इसके लिए सब्जेक्ट चाहिए तो सब्जेक्ट ये रहा टू अर, ये दोनों ही बनेंगे। देखो ये अर जो है वो एरर से बना हुआ है, एरर से अर बना है। अर का मतलब होता है टू मेक मिस्टेक्स, गलतियां करना। इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है, इंसान गलतियों का पुतला है, गलतियां करता है वो। तो इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट चाहिए तो सब्जेक्ट चाहिए तो टू अर भी बनाना पड़ेगा। ये एक ही क्वांटिटी माननी पड़ेगी, इन्फिनिटी माननी पड़ेगी। इन्फिनिटी मानेंगे तो नाउन बन जाएगा, नाउन बन जाएगा तो भैया सब्जेक्ट बन जाएगा, बात ही खत्म यहाँ पे। तो आज हमने क्या सीखा है इस, इस वीडियो के अंदर, हमने सीख लिया है पास्ट पार्टिसिपल और इन्फिनिटी, दोनों को पहचानना सेंटेंस। और इससे पिछली वाली इस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को Present Participle और Gerund सिखा दिए थे। और अब आने वाली वीडियो के अंदर ये सेमी वर्ब वन मान लो, सेमी वर्ब चलो स्टार्ट कर रहा हूं मैं कि सेमी वर्ब स्टार्ट होने वाला है आप लोगों का। वैसे ही सेमी वर्ब भी चल रहा था। क्या होगा उसके अंदर, उसके अंदर आप लोगों की प्रैक्टिस करवाई जाएगी, आप लोग इनको आइडेंटिफाई कर पाएँ कि कहाँ वर्ब है, कहाँ पर ये Gerund है, कहाँ पर ये Present Participle है, कहाँ पर ये इन्फिनिटी है, कहाँ पर ये पास्ट पार्टिसिपल है, कहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को मैं प्रैक्टिस के थ्रू अगली वीडियो के अंदर करवाऊंगा। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, और ज़्यादा ही पसंद आई है तो भैया क्या कर सकते हो, वीडियो को शेयर कर सकते हो, चैनल को शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो कमेंट सेक्शन में, कमेंट नहीं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ मिलेगा आप लोगों को, टेलीग्राम का, व्हाट्सएप का, व्हाट्सएप ग्रुप और व्हाट्सएप, अ, पे, व्हाट्सएप ग्रुप नहीं, टेलीग्राम के ग्रुप का, फेसबुक के ग्रुप का और फेसबुक के पेज का। तो जाइए उनको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.